Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया हैं, खुश हैं और हेल्दी हैं। फ्रेंड्स, ये हम आज वेलवेट सूट की कटिंग एंड स्टिचिंग करेंगे। ये पूरा एक कंप्लीट सूट है जिसमें शर्ट, इसका प्लाजो और स्लीव्स दी हुई हैं। तो आज हम इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग करेंगे। मैं ओपन करके दिखाती हूँ ये कैसा दिखाई देता है। तो पहले तो ये जो है ये इसका प्लाजो का पोर्शन है, नीचे बॉर्डर दिया हुआ है प्लाजो में, एक साइड का इधर और दूसरे पैर का इस तरफ है। ये देखिए, ये इसका बॉर्डर हो गया। सेंटर में जो है, सेंटर में ये हमारा स्लीव्स के लिए दिया हुआ है पोर्शन, ये वाला बॉर्डर के साथ, इसमें भी बॉर्डर है। इसके बाद वो शर्ट पोर्शन है, लास्ट में शर्ट पोर्शन दिया हुआ है। शर्ट में जो है हमारे two piece again back and front के हैं, ये बैक है और इसके बाद फ्रंट पोर्शन है, बीच में लाइन दी हुई है कटिंग के लिए और फ्रंट में हमारा एक नेक दिया हुआ है, ये जी गले में बनाने के लिए पट्टी सी दी हुई है। तो चलिए जल्दी से हम इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसकी ट्राउज़र की कटिंग करेंगे। तो इसको टू फोल्ड्स में बिछा लिया है और यहाँ से इसका बॉर्डर को बॉर्डर की एजेस से मिला के हमने अच्छे से सेट कर लिया है। अब जो है हम इसमें मार्किंग करेंगे। अब ये जो है हमने बॉर्डर का निशान लगा लेना है पहले, जहाँ से ये फोल्ड होगा, क्योंकि ये तो हमारा ये फोल्ड हो जाएगा ये पोर्शन। अब हम लेंथ की मार्किंग करेंगे। लेंथ है हमारी थर्टी थ्री इंचेस। तो थर्टी थ्री इंचेस में मार्क करके टू इंचेस हम ऊपर से नेफे के फोल्ड होने का मार्क लगा लेंगे। ऐसे ही इस एज की तरफ भी हम थर्टी थ्री और थर्टी फाइव मतलब टू इंच ऐड करके हम मार्क लगा लेंगे और इन दोनों ही मार्क्स को हम सीधा कर लेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इसके बाद हम क्राउच की जो है लेंथ और विड्थ की मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए हमारा हिप साइज़ जो है वो थर्टी सिक्स है। थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट नाइन आ गया। तो नाइन इंचेस में वन इंचेस लूजिंग का ऐड करते हुए हम टेन इंचेस पे यहाँ पे मार्क लगा लेंगे, ऐसे ऊपर भी और नीचे भी, और इस लाइन को हम स्ट्रेट कर लेंगे। और अब इसके बाद हम क्राउच की लेंथ की मार्किंग करेंगे। अगेन फोर्थ पार्ट नाइन आ गया। नाइन में हम टू इंचेस ऐड करके इलेवन इंचेस पे हम यहाँ पे मार्क लगा लेंगे क्राउच की विड्थ लेंथ का। अब लेंथ हो गई है हमारी। अब हम विड्थ की मार्किंग करेंगे। तो विड्थ की मार्किंग के लिए बस हमने यहाँ से टू इंचेस आगे जो है वो मार्क कर लेना है और इसको सीधा कर लेना है, क्योंकि थर्टी सिक्स हिप है तो टू इंचेस यहाँ पे एक्स्ट्रा काफ़ी है। अब यहाँ से इसकी गोलाई देंगे, बिल्कुल भी डाउन नहीं देनी है, बस हल्का सा ही कर्व यहाँ पर हमने देना है। उसके बाद हम इस पॉइंट से यहाँ तक हम लेंथ मार्किंग कर लेंगे कि कितनी है। तो ये ट्वेल्व इंचेस आ रही है। ऐसे इंची टेप को फोल्ड करेंगे और सेंटर का हम यहाँ पे मार्क लगा लेंगे। तो सेंटर क्या आ गया हमारा सिक्स इंचेस पे। तो नीचे तक सिक्स इंचेस को ऐसे मार्क करते जाएंगे और इसका हाफ को जो है हम मार्क करके एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। सारे जो मार्क्स हैं इनको हम मिला लेंगे और सेंटर मार्क कर लेंगे हम इसका।
अब जो है यहाँ से भी हम 11 इंचेस था उसको मार्क कर लेंगे और सीधा निशान लगा लेंगे यहाँ पर। इस तरह से ये लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। अब हमने इसकी जो है मोरी का निशान लगाना है। मोरी के लिए जो है हमारी सेवन इंचेस है, तो सेवन इंचेस का हाफ हो गया थ्री पॉइंट फाइव। तो ये जो सेंटर मार्क लगाया है इस पर थ्री पॉइंट फाइव को रखते हुए एक तरफ इस कॉर्नर पे मार्क लगा लेंगे और उस तरफ सेवन इंचेस। तो ये हमारे मार्क लग गए हमारी मोरी के। अब यहाँ से यहाँ और इधर से यहाँ हम इसको मिलाएंगे। अब यहाँ आपको शेपर की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप बिगनर हैं तो ऐसे शेपर यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप क्या है कि ये पहले स्ट्रेट डाउन लाइन जो है ड्रॉ करिए, फिर ऊपर हल्का सा कर्व देते हुए इस तरह से यहाँ पे कॉर्नर मिला लीजिए और कॉर्नर को भी आपने शार्प नहीं करना, इस तरीके से हल्का सा ऊपर की तरफ कॉर्नर को निकाल देना है। ऐसे ही इस तरफ से भी हम मार्किंग करेंगे, स्ट्रेट कर लीजिए, फिर अंदर की साइड जो है इस तरह तरह से हम कर्व देते हुए इसको ड्रॉ कर लेंगे। अब ये हमारी जो है मार्किंग कंप्लीट है। कटिंग कर लेंगे। ये देखिए कटिंग कर लिया मैंने फ्रंट पार्ट की और बैक पार्ट के ऊपर इसको हमने रख लिया है, उसको भी हमने टू फोल्ड्स पे रखा है। अब इस तरफ से मैंने कटिंग नहीं की है अभी, तो इसको मैंने मिला के रख लिया है, साथ में ही कटिंग करेंगे। अब यहाँ से बॉर्डर को बॉर्डर के साथ मिलाते हुए रखा है और पिनअप भी कर लिया है मैंने। अब हम बैक पोर्शन की जो है मार्किंग करेंगे। बैक पोर्शन में इधर कुछ नहीं करना, इस तरफ जो है हमने टू टू इंचेस का मार्क लगाते हुए ऊपर तक जो है हमने मार्किंग कर लेनी है। ये जो है टू इंचेस बैक पोर्शन हमारा एक्स्ट्रा बनता है, इसलिए हम ये जो अंदर की साइड होती है इस तरफ क्राउच वाली साइड पर हम टू इंचेस एक्स्ट्रा का मार्क लगाते हैं। यहाँ तक ऐसे मिला के हम नीचे तक इसको डार्कन कर लेंगे मार्क्स को। अब यहाँ पर जो है हमने टू इंचेस का मार्क लगाना है आसन का ऊपर तक, और ये जो पॉइंट है इसको हम मिला लेंगे, स्ट्रेट लाइन कर लेंगे ताकि हम जो है आस, जो आसन का है कर्व लगा सकें यहाँ पर। अब यहाँ से जो बैक पोर्शन है टू इंचेस एक्स्ट्रा लेना है हमने। टू इंचेस एक्स्ट्रा हम इसलिए लेते हैं ताकि उठते बैठते हमें ट्राउज़र में खिंचाव ना महसूस हो। तो ये हम टू इंचेस का मार्क लगा लिया। उसके बाद बैक पोर्शन के क्राउच की हम ये कर्व की मार्किंग कर लेंगे, तो हल्का सा कर्व देंगे, डीप नहीं करेंगे। अब जो ये हमने back portion two inches extra लिया था तो आसन की साइड तो पूरा रखेंगे, लेकिन बाहर की तरफ हम इस तरीके से तिरछा जो है फ्रंट पोर्शन की कटिंग के साथ मिला लेंगे, ऐसे मार्किंग करेंगे। इसकी यहाँ कटिंग होगी। और जो फ्रंट पोर्शन है, फ्रंट पोर्शन हम आसन की तरफ एक इंच मार्क लगाएंगे और बाहर की तरफ तिरछा हम इस तरीके से कॉर्नर पे मिलाते हुए मार्किंग कर लेंगे। अब ये मार्किंग कंप्लीट है, इसकी कटिंग जो है हमारी इसी निशानों पर हो जाएगी और इस तरह की कटिंग भी हम अब करेंगे। तो ये कटिंग हो गई है हमारी।
ये देखिए हमारा बैक पोर्शन, ये जो तिरछा था फ्रंट पोर्शन और पूरी कटिंग कंप्लीट है। अब हम जो है सूट की कटिंग की तरफ चलते हैं, सूट की कटिंग करेंगे। तो सूट की कटिंग के लिए मैंने इस बैक पोर्शन लिया है पहले, उसको मैंने टू फोल्ड्स में बिछा लिया है। इसका भी सेम जो बॉर्डर है, बॉर्डर को मैच करते हुए जो है मिला के हमने रख लिया है। यहाँ मार्क करेंगे जहाँ से हमारा फोल्ड होना है, बॉर्डर का जो एज है वहाँ से। अब हम जो है इसकी लेंथ की मार्किंग सबसे पहले करेंगे। लेंथ जो है हमारी थर्टी नाइन इंचेस है, तो thirty nine inches plus half inch ऊपर जो सिलाई में जाएगा वो हम लगाएंगे। तो thirty nine and half inches पे मार्क करेंगे, नीचे एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं है, हमने बॉर्डर का मार्क कर लिया है, एक्स्ट्रा ऑलरेडी है वहाँ। अब इस लाइन को सीधा कर लेंगे यहाँ पर, और हम जो है यहाँ सबसे पहले शोल्डर की मार्किंग करेंगे। शोल्डर है हमारा सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस, उसको मार्क कर लेंगे ऊपर और थोड़ा सा नीचे भी। इस लाइन को स्ट्रेट कर लेंगे। इस लाइन से हम आर्म होल की मार्किंग करेंगे। अब पहले शोल्डर से हाफ इंचेस डाउन कर लेंगे और हाफ इंचेस डाउन करने के बाद सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस जो है मार्क कर लेंगे आर्म होल के लिए, और यहाँ से लाइन को स्ट्रेट कर देंगे। अब इधर से हम वन इंचेस लेते हुए ना अंदर की तरफ जो है कर्व लगाएंगे आर्म होल का। तो ऐसे ही आर्म होल का कर्व लग गया। अब हम लेंथ वाइज दो मार्क और लगाएंगे, एक तो वेस्ट का, वेस्ट जो है इनकी वो ट्वेल्व इंचेस पे है, ये हाइट के अकॉर्डिंग होती है, और यहाँ से जो है वो ट्वेंटी इंचेस पे हमारा चाक का निशान लगेगा। अब हम यहाँ से चेस्ट की मार्किंग कर लेते हैं जो कि नाइन इंचेस है, साथ ही वन पॉइंट फाइव इंचेस मार्जिन ले लेंगे। वेस्ट एट इंचेस है, एट इंचेस का मार्क, उसके आगे हम वन पॉइंट फाइव इंचेस मार्जिन ले लेंगे। अब ये वेस्ट की मार्किंग हो गई है। इसके बाद हम नीचे चाक की मार्किंग करेंगे, कहाँ से बनेंगे, तो यहाँ जो है हिप का मार्किंग जो है वो टेन पे होगी इनकी, और साथ में हम वन पॉइंट फाइव इंचेस ले लेंगे मार्जिन का। अब ये जो हमने मार्क्स लगाए हैं फिटिंग और मार्जिन के, उनको हम ऐसे मिला लेंगे इस तरह से। और जो वेस्ट की तरफ है वहाँ पे हमने कॉर्नर नहीं निकालना है, राउंड शेप देनी है। उसके बाद जो ऊपर मार्किंग करनी है ना, तो बस्ट की सीधी नहीं करनी है, ऐसे गोलाई करते हुए लानी है हमने इस तरह से, और कटिंग कर लेंगे। अब ये देखिए कटिंग कर ली है और मैंने बैक पोर्शन को फ्रंट पोर्शन पर रखकर ही फ्रंट पोर्शन की भी कटिंग कर ली है इस तरह से। अब हमने फ्रंट पोर्शन का जो है आर्म होल का हाफ इंचेस जो है वो भी कट कर लेना है। तो ये कट हो गया है। इसके बाद जो है हमने स्लीव्स की कटिंग करनी है। स्लीव्स के लिए ये देखिए मैंने फोर फोल्ड्स में ले लिया है स्लीव्स को। बॉर्डर का सेम बॉर्डर से बॉर्डर को मिला के रख लिया है। ये एट पॉइंट फाइव इंचेस मैंने लिया है ब्रॉड, और लेंथ जो है हमारी बॉर्डर बॉर्डर से नाइनटीन पॉइंट फाइव इंचेस है, तो हमने ट्वेंटी इंचेस ले लिया, हाफ इंच ऊपर हमारा स्टिचिंग में जाएगा। अब हमने यहाँ से थ्री इंचेस डाउन कर लेना है और हमारे आर्म होल का एक पूरा मार्क ये कर्व देते हुए कर लेना है। इसके बाद हम लगाएंगे फिटिंग की मार्क्स, जो कि यहाँ से सेवन पॉइंट फाइव इंचेस आती है, तो यहाँ मार्क कर लेंगे।
नीचे मोरी जो है वो फोर इंचेस पे है हमारी, एक इंचेस मार्जिन का लेते हुए मार्क लगा लेंगे। अब फिटिंग के मार्क को फिटिंग से मिला देंगे और ये मार्जिन के मार्क्स को हम मार्जिन से मिलाकर सीधा कर लेंगे। ये मार्जिन वाले मार्क पर हमारी कटिंग होगी। तो यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे, जो बाहर का मार्क है। कटिंग करने के बाद हम इसका फ्रंट में जो हम हाफ इंचेस डाउन करते हैं आम आर्म होल का, वो कर लेंगे। तो हमने टू पोर्शन सिर्फ पकड़ने हैं और यहाँ से इसकी कटिंग कर लेनी है। अब ये कटिंग करने के बाद हम स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले हम ट्राउज़र ले रहे हैं। इसके क्राउच की हम सिलाई लगाएंगे, बैक की और फ्रंट की दोनों की। तो ये सिलाई लगाने के बाद हम, ये देखिए सिलाई लग गई है हमारी। अब हम इसकी ये जो साइड्स हैं इन्हें पकड़ेंगे और दोनों को स्टिच कर देंगे। फ्रंट पोर्शन और बैक पोर्शन को ऐसे लेते हुए ना पूरी जो है स्टिचिंग लगा देंगे ऊपर से नीचे तक सारी। अब देखिए फ्रेंड्स, साइड की स्टिचेस हमारी लग गई है। अब हमने इसमें इलास्टिक अटैच करनी है। तो 35 वेस्ट है, माइनस फोर किया, 31 इंचेस की इलास्टिक कट करके ये मैंने इसको सिक्योर कर लिया है साइड से। अब हम यहाँ रखेंगे और यहाँ पर ऐसे राउंड में स्टिच लगा देंगे इस तरीके से। अब ये जो हमने 2 इंचेस एक्स्ट्रा लिया था ना और आगे से डाउन लिया था, ये अपने आप ही एडजस्ट हो जाएगा जब हम इस तरह से इसमें स्टिचिंग लगाएंगे। आगे का और पीछे का दोनों का जो हमने लिया था ना वो एडजस्ट हो जाएगा। अब ये देखिए लगा ली है मैंने इलास्टिक, ये कितनी फिनिशिंग के साथ लगी है। जो बैक का एक्स्ट्रा था और फ्रंट का डाउन था, कट किया था, वो एडजस्ट हो गया है। नेक्स्ट हम इसके बॉटम को रेडी करेंगे। अब क्योंकि ये फ्लोई सा कपड़ा है तो ये अच्छा नहीं लगेगा ऐसे, तो इसमें स्टिफनेस लाने के लिए हम इसमें बुकरम लगाएंगे। तो बुकरम मैंने रेडी कर ली है। ये थ्री एंड हाफ इंचेस ब्रॉड है और लेंथ जो है, लेंथ मैंने इसके जो हमारा पोंचा कट किया इसके अकॉर्डिंग ही ली है। तो ये दोनों के लिए मैंने एक साथ कट कर ली है बुकरम। अब हम इसको कैसे लगाएंगे, ये देखिए हाफ लगेगी एक में, हाफ दूसरे में। हम ऐसे इसको उल्टा रखेंगे फ्रंट पोर्शन पे पोंचे के और उल्टा रखेंगे इसको सीधी साइड फेस करते हुए। एक्चुअली ये हाफ इंच का मार्जिन मैंने दिया है, तो हम बॉर्डर जहाँ एंड हो रहा है वहाँ स्टिच कर लेंगे इसको और ऐसे फोल्ड करेंगे। तो मैं आपको स्टिचिंग करके बताती हूँ इसको। तो ये मैंने स्टिचिंग कर ली है फ्रेंड्स। जहाँ हमारा बॉर्डर एंड हो रहा था बिल्कुल वहाँ रख के बुकरम को स्टिच किया है। अब इसके ऊपर से हम टॉप स्टिच लगाएंगे दो, जैसे कि हम सलवार का पोंचा बनाते हैं ना, तो दो लगाएंगे और ऐसी बैक साइड में यहाँ से बुकरम के एज को हम सिक्योर कर लेंगे दो स्टिच लगाकर। चाहे तो सेंटर पर भी एक स्टिच लगा सकते हैं। तो मैं आपको स्टिच करके लगा बताती हूँ। ये देखिए मैंने स्टिचिंग कर ली है, मैंने यहाँ दो स्टिच दिए हैं, बैक भी लगा ली है इसकी और सेंटर में एक स्टिच दे दिया है। अब इस तरीके से हमने दोनों पोंछे रेडी करने हैं और इस तरीके से ये रेडी होंगे हमारे। अब क्या है कि हम ऐसे फोल्ड करेंगे और सेंटर का स्टिच लगा लेंगे फिटिंग का अपना।
तो ये हमारी स्टिचिंग हो गई है, फिटिंग की भी स्टिचिंग लग गई है और हमारे पोंचे भी बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गए हैं। ये देखिए स्टिफ हो गए हैं बिल्कुल। तो इस तरह से हमारा जो ट्राउज़र है वो बन के रेडी है। अब हम सूट की स्टिचिंग करेंगे। तो पहले हम फ्रंट पोर्शन को रेडी करेंगे। ये डिज़ाइन दिया हुआ था जो कि सिक्स इंचेस नेक में सारा निकल जाएगा और सिर्फ इतना ही बचेगा। तुमने क्या किया है कि स्लीव्स में से साइड्स में से डिज़ाइन बचा था तो इसको मैंने बुकरम पर रेडी कर लिया है। ये two point two five inches broad है और टेन इंचेस लॉन्ग है। इसको मैं ऐसे सेंटर में रख लूँगी। यहाँ से सेंटर मार्क कर लिया है मैंने। यहाँ पर हम इसको रखेंगे और ये नेक है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस, तो इसको ऐसे रख के मैंने सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस मार्क कर लिया है और इसके ऊपर हल्का सा हाफ इंच ऊपर रखते हुए मैं इसको यहाँ पे स्टिच कर लूँगी इसके चारों तरफ। यहाँ पे पहले इसको स्टिच करेंगे फिर नेक लगाएंगे हम इसके ऊपर इस तरह से रख के ना फिर रेडी करेंगे। तो चलिए बताती हूँ मैं। अब ये देखिए मैंने स्ट्रिप लगा ली है, नेक को भी मैंने अटैच कर लिया है और इसकी कटिंग कर ली है। अब हम यहाँ छोटे-छोटे कट लगाकर इसको इस तरह से नेक को फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। अब ये देखिए मैंने टॉप स्टिच लगा लिया है, नेक को रेडी कर लिया है। अब इसके बाद हम इसका बैक पोर्शन रेडी करेंगे। बैक पोर्शन में नेक की कटिंग कर ली है मैंने, पौने तीन इंच पे कटिंग की है, चार इंच लॉन्ग रखा है। अब ये स्ट्रिप ले ली है मैंने, ये स्ट्रिप फोल्ड करने के बाद जो है पॉइंट सेवन फाइव इंचेस है। ऐसे हम ओपन साइड अंदर रखते हुए इसमें स्टिच लगा लेंगे पहले और फिर इसको फोल्ड नहीं करेंगे अभी। अब फोल्ड करने से पहले हमने क्या करना है, ये देखिए लगा लिया स्ट्रिप हमने, यहाँ से हम कट्स भी लगा लिए हैं। अब हम इसको पहले शोल्डर्स को ज्वाइन करेंगे, स्ट्रिप को बाहर निकालते हुए शोल्डर दोनों ज्वाइन करेंगे। उसके बाद हम ये वाली जो हमने स्ट्रिप लगाई है इसको तो फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए अब स्टिचेस लगा लिए हैं। फ्रंट और बैक नेक की हमारी स्टिचिंग हो गई है, नेक रेडी है हमारे। अब हम इसकी साइड की फिटिंग की स्टिचेस लगाएंगे यहाँ और यहाँ। अब ये देखिए बैक में जैसे निशान लगा हुआ है ना, तो इस पर हम स्टिचिंग लगा लेंगे। उसके बाद हम इसके चाक फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड, और इसका घेरा भी बना लेंगे। अब ये देखिए स्टिचिंग हो गई है हमारी फिटिंग की, हमारे चाक भी रेडी हैं, डबल फोल्ड हो गया है और हमारा घेरा भी नीचे रेडी है। अब हम इसकी स्लीव्स रेडी करेंगे। तो स्लीव्स रेडी करने के लिए देखिए हमारी स्लीव्स को हम ले लेंगे। इसका हम नीचे बॉर्डर फोल्ड करेंगे पहले, तो यहाँ से डबल फोल्ड, बॉर्डर का एज छोड़कर जो एक्स्ट्रा है उसको फोल्ड कर देंगे। उसके बाद हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे यहाँ पर इस तरह से, और यहाँ पे फिटिंग की स्टिच लगा लेंगे। अब ये दोनों स्लीव्स हमारी रेडी हैं। तो ये मैंने ऐसे रखी हुई हैं। ये देखिए ये जो कट है हमारा फ्रंट का हाफ इंच जो हम डाउन करते हैं, यहाँ से भी हमारा जो कट है ये मैंने इस तरीके से रखे हैं। अब इसको लगाना कैसे है कि ये स्टिचेस जो हैं आपस में मिलाएंगे हम सूट की और स्लीव की, और इस तरह से अंदर स्लीव को करते हुए राउंड में हम पूरे में इसकी स्टिचिंग लगा देंगे। दोनों स्टिचेस लगा देंगे हम इस तरह से। ये हमारी स्लीव्स जो हैं वो अटैच हो गई हैं। ये देखिए बॉर्डर कितने अच्छे से रेडी हुआ है फिनिशिंग के साथ। तो हमारा सूट रेडी है। ये देखिए इसका कंप्लीट लुक। अब हमारी ट्राउज़र भी रेडी है बनके। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। हमारा सूट भी रेडी है एकदम बनके। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह की और वीडियोस के लिए। अब मैं आपको दिखाती हूँ पहनने के बाद ये सूट कैसा लग रहा है। तो ये देखिए इसका कंप्लीट लुक। तो चलिए फिर लेंगे फिर नई वीडियो में। Till then take care, bye bye.